ऑल राइट, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हर gate aspirants को समझना, क्योंकि gate exam की जब भी हम प्रिपरेशन करते हैं, एक ख्याल हमारे मन में बहुत ही ज़्यादा हमें परेशान करते रहता है। क्या मुझे पीएसयू मिलने वाला है, क्या मुझे आईआईटी मिलने वाला है, क्या मेरा पैकेज 15 लाख, 20 लाख, 30 लाख का होने वाला है? ये सवाल आपको प्रिपरेशन डिस्टर्ब करके रख देता है। तो मैं इस क्वेश्चन को ना दूर करने की कोशिश करूंगा और आपके सामने कुछ एक्चुअल फैक्ट्स रखूंगा जो सोसाइटी को नहीं पता है पर आपको पता होना ज़रूरी है। सोसाइटी आपका सक्सेस कब सेलिब्रेट करती है? सोसाइटी आपका सक्सेस तब सेलिब्रेट करती है जब भी आपको कोई गवर्नमेंट का टैग मिल जाता है या फिर आपका इनकम 15 लैक्स, 20 लैक्स, 30 लैक्स का होता है। जबकि ये चीज़ वन ऑफ द पैरामीटर हो सकती है आपके लाइफ में सक्सेसफुल होने का, जबकि एक लिस्ट है बहुत बड़ी आप अपने लाइफ में सक्सेसफुल हो कि नहीं ये डिफाइन करने का। अब अपने लाइफ में तभी सक्सेसफुल होते हो जब भी आप खुद को इनफ टाइम दे पा रहे हो अपनी लाइफस्टाइल कैरी करने के लिए जो आप चाहते थे। क्या अपनी लाइफस्टाइल मेंटेन कर पा रही हो अपने जॉब के साथ, वो भी one of the important parameter, मेरे ख्याल से मोस्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर है कि अपनी लाइफस्टाइल आप कैरी कर पा रहे हो कि नहीं जॉब के साथ। दूसरा इंपॉर्टेंट पैरामीटर, क्या आप अपने फैमिली को क्वालिटी टाइम दे पा रहे हो, वो भी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। थर्ड इंपॉर्टेंट पैरामीटर, आपकी मेंटल और फिजिकल हेल्थ कैसी है, वो तो डिस्टर्ब नहीं हो गई ना आपको ज़्यादा इनकम मिलने के चक्कर में, वो भी एक इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। मेंटल हेल्थ बहुत लोग की ठीक नहीं है, बहुत सारे लोग बहुत मिलीनियर बन गए, बिलीनियर बन गए, पर उनकी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं है। जैसे हम सेलिब्रिटीज़ को देखते हैं या फिर बहुत सारे ऐसे ऐसे एंटरप्रेन्योर्स को देखते हैं जिनकी मेंटल हेल्थ ही ठीक नहीं है। उन्हें तो, उन्होंने पैसे तो कमा लिए, पर वो जॉब जो कर रहे हैं उनके साथ उनको अपनी लाइफ में मेंटली वो सेटिस्फाई नहीं रह सकते। तो अगर अपनी लाइफ में सक्सेसफुल होना चाहते हो तो इन सारे पैरामीटर्स पे आपको फोकस करना पड़ेगा। मेन उसमें से सबसे मेरे हिसाब से है कि मैं अपनी लाइफस्टाइल कैरी कर सकता हूँ कि नहीं जॉब के साथ, ये मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, आपके लिए हो सकता है ये ना हो। ठीक है, अलग-अलग इंसान के लिए अलग-अलग पैरामीटर का वैल्यू थोड़ा ज़्यादा होगा। दूसरी बात करते हैं, सोसाइटी सक्सेसफुल और फेलियर जो बताती है कि तुम सक्सेसफुल हो और तुम फेलियर हो, वो भी एक्चुअल में ट्रू नहीं है, क्योंकि टाइम के साथ उनका क्लासिफिकेशन चेंज होते रहता है। मैं अपना ही केस ले लेता हूँ। मुझे पहले लोग बोलते थे कि ये बिलो एवरेज स्टूडेंट है, अभी लोग बोलते हैं कि इंटेलिजेंट स्टूडेंट है, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड स्टूडेंट है, इसके पास पेटेंट है। तो लोग क्लासिफिकेशन अपना ही चेंज कर रहे हैं।
लोग क्लासिफिकेशन अपना ही चेंज कर रहे हैं, तो एक्चुअल में तुम सक्सेसफुल नहीं होते हो, या फिर तुम फेलियर भी नहीं होते हो, या फिर तुम एवरेज या फिर तुम इंटेलिजेंट भी नहीं होते हो। तुम्हारी पोजीशन डिफाइन करती है कि तुम्हें रेस्पेक्ट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तुम्हारी अचीवमेंट डिफाइन करती है कि तुम्हें सक्सेस का टैग मिलेगा या फिर फेलियर का टैग मिलेगा। और ये सक्सेस, अचीवमेंट, पोजीशन, ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है अभी के आपके स्किल्स पे, और स्किल्स टाइम के साथ चेंज किए जा सकते हैं। तो लाइफ में वरी मत करो कि मैं लाइफ में सक्सेसफुल होने वाला हूँ या फिर फेलियर होने वाला हूँ, मुझे पीएसयू मिलेगी या फिर मुझे आईआईटी मिलेगी, ये सारा सेकेंडरी चीज़ है। वो तो तब मिलेगा जब भी आप अभी अपने स्किल्स पे काम करोगे, ठीक है। और पीएसयू का जॉब नहीं मिला ना तो भी वरी करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि वो वन ऑफ द पैरामीटर था लाइफ में सक्सेसफुल होने का। बहुत सारे मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो रिपीटेड जॉब कर रहे हैं पीएसयू में, वो परेशान हो जाते हैं, फाइनली आईआईटीज़ में आ जाते हैं। और ऐसे भी लोग को जानता हूँ जो आईआईटीज़ में रहते हैं पर वो लाइफस्टाइल जीना ही नहीं चाहते, ठीक है। पर वो बाहर की दुनिया में उन्होंने पोस्ट भी डाला था लिंक्डइन पे, फेसबुक पे, यूट्यूब पे, उनके वीडियोस भी आ गए हैं। वो बाहर के दुनिया के लिए वो सक्सेसफुल है, पर वो अपने आप के लिए सक्सेसफुल नहीं है। तो ये सारी चीज़ों के लिए वरी मत करिए, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं। अभी का आपका पूरा का पूरा फोकस होना चाहिए स्किल्स पे, जो आप सब्जेक्ट पढ़ रहे हो उस पे। बहुत लोग इस बात से परेशान है कि मैं टेस्ट सीरीज नहीं दे पा रहा हूँ। मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ रियल लाइफ। लास्ट ईयर जिसने ट्वेंटी सेवेंथ रैंक अचीव करा था इलेक्ट्रॉनिक्स में, वो एक थर्ड ईयर स्टूडेंट था और उसका प्रीवियस ईयर का बुक सॉल्व ही नहीं हो पाया था। उसने सॉल्व ही नहीं किया था क्योंकि उसके पास एक ऑप्शन था, उसे चूज करना था, एक तो वो सिलेबस कंप्लीट करेगा या फिर वो टेस्ट सीरीज और प्रीवियस ईयर के बुक में परेशान रहेगा। तो उसने क्या चुना, मैं सिलेबस कंप्लीट करता हूँ, मैं सारे के सारे लेक्चर्स देखूंगा और उसमें से कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि लेक्चर्स में भी बहुत सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। प्रीवियस ईयर के बुक का इंपॉर्टेंस है, पर किस लिए है? मुझे देखना है कि कौन से टॉपिक्स आ रहे हैं, मुझे देखना है कि कितने मार्क्स के आ रहे हैं, किस लेवल के आ रहे हैं क्वेश्चन, क्या वो क्वेश्चंस रिपीट होने वाले हैं? बिल्कुल भी नहीं। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका नोटबुक, आपके कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। बहुत आपको चूज करना पड़ेगा। अभी जैसे मैं बात करूं, अभी से लेकर दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक छः महीने हैं, तो छः महीने में अगर कोई प्रिपरेशन जस्ट स्टार्ट कर रहा है तो वो सारे fill in the blanks tick mark नहीं कर सकता। मैं टेस्ट सीरीज भी दूंगा, मैं शॉर्ट नोट भी बनाऊंगा, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, क्योंकि उस टॉपर ने हो सकता है दो साल प्रिपरेशन की हो और तुम छः महीने में क्रैक करने के बारे में सोच रहे हो। तो तुम्हें सोचना पड़ेगा तुम उन चीज़ों में से क्या चीज़ें करोगे, क्योंकि तुम सारी चीज़ें तो नहीं कर सकते। जैसे मेरे हिसाब से अभी के जो प्रिपरेशन जो स्टार्ट करेंगे उन्हें प्रीवियस ईयर के बुक पे और अपने लेक्चर्स पे कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए। और हो सकता है कि उनका एक सब्जेक्ट छूट भी जाए तो भी वरी करने की ज़रूरत नहीं है।
gate exam में अभी तक किसी भी रैंकर ने हंड्रेड मार्क्स स्कोर ही नहीं किए थे। तो मैं थोड़ा पॉजिटिव वीडियो लाने की कोशिश किया आप लोगों के लाइफ में, और अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं इतना ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं रहता हूँ क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ जो भी मैं वीडियो लाऊँ वो एक टॉप क्वालिटी का हो और वो ऐसे टॉपिक पे हो जो टॉपिक लोग डिस्कस नहीं कर रहे। ठीक है, मैं खुद को रिलेवेंट रखना चाहता हूँ बहुत ज़्यादा, और मैं अपने हर वीडियो में लोगों को सेटिस्फाई करना चाहता हूँ, डिसअपॉइंट नहीं करना चाहता हूँ, इसलिए मैं अपने क्वालिटी पे फोकस कर रहा हूँ इंस्टेड ऑफ क्वांटिटी। मैं होप कर रहा हूँ आपको समझ में आएगी ये सारी बातें। ठीक है, तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर सकते हो, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कर सकते हो। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then bye.
अपन सुपर हिट है सुपर हिट है चल। अपन सुपर हिट है सुपर हिट है चल। अपन सुपर हिट है सुपर हिट है चल। चले।